हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रेम शुक्ला। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक Pixellab की hiddentrick के बारे में। आप जब भी Pixellab से वीडियो एडिट करते हो और जब आप उसको एक्सपोर्ट करते हो तो आपने देखा होगा कि वो उसकी क्वालिटी तो अच्छी रहती है, लेकिन आप उसको बहुत ज़्यादा जूम नहीं कर सकते। तो आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा एक ऐसी trick के बारे में जिसे कि अब पहले से ज़्यादा बेटर क्वालिटी भी रहेगी और आप जितना चाहे उसको बहुत ज़्यादा जूम कर भी सकते हो। तो सबसे पहले मैं Pixellab में चलता हूँ। यहाँ पर आपको जैसे आप एडिट करते हो आपको वैसे ही सब कुछ एडिट कर लेना है, जो भी आप यहाँ पर लिखना चाहते हो। तो मैं यहाँ पर अपना नेम लिखकर ऐसे ही आपको दिखा देता हूँ। मैंने अपना यहाँ पर नेम लिख दिया। मैं इसका फ़ॉन्ट थोड़ा चेंज कर लेता हूँ जिससे कि ये और अच्छे से मैं आपको दिखा सकूँ, उस trick के बारे में बता सकूँ। तो मैंने इसको बोल्ड कर लिया। अभी इसका बैकग्राउंड भी मैं दूसरे कलर का यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ जिससे कि और भी ज़्यादा ये सही लगे। तो मैंने इसका बैकग्राउंड वाइट कर दिया, लेकिन ये दिख नहीं रहा। मैं इसको ब्लू कर दे रहा हूँ। अब मैं इसको सेव कर दूँगा। आप जैसे करते हो, आप सेव एज इमेज पर क्लिक करते होगे और यहाँ पर आप सेव टू गैलरी पर डायरेक्टली क्लिक कर देते होगे, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। अभी मैंने ऐसे एक बार सेव कर लिया। अब मैं trick की हेल्प से सेव करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने फिर से सेव के ऑप्शन पर क्लिक किया, यहाँ पर सेव एज इमेज। आपको क्या करना है कि यहाँ भी डायमेंशंस है उसको आपको अल्ट्रा पर क्लिक कर देना है। अब आपको इमेज सेव कर देनी है। अब मैं आपको गैलरी में चल के दिखाता हूँ कि दोनों में क्या डिफरेंस है, दोनों फ़ोटोज़ में जो अभी हमने एक्सपोर्ट किया। तो ये तो पहले अभी जो मैंने एक्सपोर्ट किया वो है, और ये पहले वाली है जिसे आप लोग देख सकते हो कि ये ज़्यादा जूम नहीं हो रही है। लेकिन अब मैं पहले वाली जो मैंने अभी अभी एक्सपोर्ट किया था अल्ट्रा पर क्लिक करके, वो देखिए कितना ज़्यादा जूम हो जा रही है। यस कितना बड़ा सा हो जा रहा है, और इसमें आप लोग देख सकते हैं कि उतना बड़ा नहीं हो रहा है। और जो हमने अल्ट्रा पर क्लिक करके सेव की थी फ़ोटो, उसकी क्वालिटी भी इस वाले से ज़्यादा बेटर दिख रही है। तो फ्रेंड्स, आपको ये trick जान के कैसा लगा comment box में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कर दीजिए और भी ऐसे अमेजिंग वीडियो देखने के लिए। Thanks for watching.